हाई गाईज तो मैं आज आपके सामने एक बहुती बड़ी रिवीव लेकर के आई हूँ बेबी प्रोड़क्त का जो की ममा अथ का है इसके पहले भी मैं आपके साथ ममा अथ के प्रोड़क्त शेयर कर चुकी हो और आप लोग बहुत पसंद करते हैं हम अपने बच्चों के ल ममा अथ के सालिए मा प्रोड़क्त के बारे में यहां पर मैं आप से भात करने चाहरी हूं ममा अथ का मिल्की सॉफ्ट बेदिंग बार जो की इस्पेशली बेबीज के लिए बना होता है यह ओर्स बिल्क और के लिए चैलम्डूला से बना हुआ है और बोहत जादा जेंटिल है टॉक्सिन फ्री है बच्चों के जब लोग लगाते हैं तो इनको टीर हो आते हैं तो यह टीर फ्री है किसी भी तरह का बच्चों को आसू अगेरा नहीं आएगा मेर सेफ है और यह 5.5 पी एच पी एच है इसमें और डर्मोटोलोजी टेस्टेड है और इसका जो झिसमें 2 बार आते हैं मतलब 2 सादूनिक यह जो बार है वह दो आते हैं पाको टू है पाक आफ वण पी आता है अगर आप लेना चाहते है तो आप ãहाँ पे चशाख आओट कर सकते हैं तो मैं अपने बच्चों के लिए यह प्रॉड़क्कți बहुत टांस неп hayued मैं आपको 22 फिरिश करूंगे अगर आप इस पीजा ना सबस्कारोब हम बात चाल अगर बच्छों को बाहर दूपमे ले जाते हैं तो अभी यहां पे मुझा के मिलकी शॉफ मिस्किरीटों के लिए है यह 0 to 10 years के बच्चों के लिए है मतलब आप newborn baby से start कर सकते हैं और जो इसका volume है मतलब इसकी जो quantity है वो 80 gram की है तो इस तरह से यह tube में आता है आप देख सकते हैं अगर मैं इसके price की बात करूँ तो यह 329 रुपीस का है बट ऑनलाइन आप चेकाउट कर सकते हैं वहाँ पर बहुत सारे offers वगरा चलते रहते हैं ममाद की जो product है वो नाइका, परपल, अमाजान पर easily available हैं बट अब यह आपको आपके nearby store पर भी मिल जाते हैं तो बिल्कुल चेकाउट करना मद भूलिएगा यह काफी अच्छे product होते हैं और यह dermatologically tested है जैसा कि मैंने आपको बार के soap के बारे में बताया उसी तरह यह भी toxin free and dermatologically tested है मैं तो बोलूगी कि हमें अपने बच्चों के लिए ऐसे product यूज़ करना चाहिए अभी यह मेरा newly newly product है मैंने इसको आपके सामने ही देखे मैं open कर रही हूँ जब यह आया था तो मैंने इसको open कर लिया था बट इसकी जो packaging है वो मैंने open नहीं करी थी तो यह देखिए इसका मैं आपको texture दिखा देती हूँ यह इस तरह से है और जब हम इसको spread करते हैं तो यह इस तरह से हो जाता है थोड़ा white cast आता है बट वो थोड़ी देर में absorb हो जाता है बच्चे के skin पे तो अब बच्चों को धूप में ले जाने से पहले हमें sunscreen ज़रूर use करना चाहिए तो यह था मेरा review I hope आपको अच्छा लगा होगा अच्छा लगा है तो वीडियो को like share करिएगा ग्लाम शेता पर पहली बर आते हैं तो subscribe कीजिए और अच्छे च्छे वीडियो देखने के लिए नेक्स वीडियो आपके इसका review देखना चाहते हैं कि इस product का मुझे comment करके ज़रूर बताईएगा आपके according मैं ज़रूर उस वीडियो को बनाने की कोशिश करूँगी तो चलो इसी के साथ में इस वीडियो को यहें पर finish करती हूं मिलती हूं नेक्स वीडियो तक के लिए take care and bye bye